स्वागत है दोस्तों आपका इस YouTube चैनल में। इस वीडियो में हम जानेंगे मौसम किसे कहते हैं, जिसको अंग्रेजी में हम वेदर बोलते हैं। मौसम की परिभाषा होगी, मौसम वायुमंडलीय परिस्थितियों का एक संयोजन होता है जो किसी विशेष समय या स्थान पर वायुमंडल की दशा को दर्शाता है। यानी कि इसका कहने का मतलब ये है, अगर मान लेते हैं इस समय बारिश हो रही है तो हम बोलेंगे कि जो मौसम है वो बारिश का है। बहुत ज़्यादा धूप पड़ रही है तो हम बोलेंगे मौसम गर्मी का है, ठंड पड़ रही है तो हम बोलेंगे मौसम ठंड का है। तो उसी चीज़ को हम वेदर बोलते हैं। यानी कि एक समय में एक स्थान के अंदर जिस प्रकार की कंडीशन होती है, जिस प्रकार की दशा होती है, उसी को मौसम बोला जाता है। मौसम के प्रकार, कई प्रकार का मौसम होता है, जैसे शीत मौसम जो सर्दी होती है जब बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, ग्रीष्म मौसम जिसमें बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, वर्षा मौसम जिसमें बहुत ज़्यादा बारिश होती है, शरद मौसम जिसको हम पतझड़ बोलते हैं जब जो पेड़ पौधे होते हैं उनके पत्ते झड़ने लग जाते हैं, और पांचवा है बसंत मौसम, यानी कि वो बीच का मौसम, ना ज़्यादा गर्मी होती है ना ज़्यादा सर्दी होती है। मौसम का महत्व, क्यों महत्वपूर्ण है मौसम? देखो, हमारी जो खेती बाड़ी होती है उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है, क्योंकि अगर हमने मान लेते हैं ठंड के अंदर कोई फसल बोई है और उस समय बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ जाती है तो हमारी फसल खराब होने लग जाएगी, तो कृषि पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है मौसम का। दूसरा है यहाँ पर जल संसाधनों पर प्रभाव। अगर किसी एरिया का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा हाई होता है, तो वहाँ पर पानी की कमी हो जाएगी, तो जल संसाधनों पर भी इसका काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। स्वास्थ्य पर इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है, बहुत ज़्यादा गर्मी होने से लोग बीमार हो जाते हैं, ठीक है, तो कहीं ना कहीं मौसम स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। यातायात और परिवहन पर भी इसका प्रभाव पड़ता है, क्योंकि यूरोप के कई एरिया ऐसे होते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड पड़ने के बाद जो सड़कें होती हैं वो बर्फ़ से ढक जाती हैं, तो वहाँ का जो टेम्परेचर है वो वहाँ के यातायात या परिवहन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। आर्थिक गतिविधियों के ऊपर भी जो मौसम का प्रभाव है वो पड़ता है। यही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.